हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kohad, welcome to my channel knitting course. Friends, इस चैनल पर ये जो फैंसी Half jacket मैंने सिखाना शुरू किया हुआ है, आज इसका ये पार्ट नंबर छः है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बॉर्डर के बाद देखिए इसमें जो सेकंड डिजाइन अप्लाई किया गया है, फ्रंट के LeftऔरRight Partमें बॉर्डर के बाद ये डिजाइन एडजस्ट करना बताऊंगी और ये जो बटन होल इसमें बनाया गया है ये कैसे बनाया गया है ये बताऊंगी। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, फ्रंट पार्ट में बॉर्डर के बाद इस डिजाइन को अप्लाई करने से पहले आप इसके बैक पार्ट पर ध्यान दीजिए। बैक पार्ट के बॉर्डर में मैंने 115 फंदे लिए हुए हैं। ये जो बॉर्डर डिजाइन है ये 16 के मल्टीपल फंदे लेकर 3 फंदे एक्स्ट्रा लेने से इस तरह से एडजस्ट हो जाता है। बॉर्डर के बाद जब इस डिजाइन को अप्लाई किया तो इस डिजाइन को बनाने के लिए हमें 12 के मल्टीपल फंदे लेकर 3 फंदे एक्स्ट्रा लेने होते हैं, तो ये डिजाइन इस तरह से एडजस्ट हो जाता है। बॉर्डर के बाद जब इस डिजाइन का हिसाब लगाया तो 12 निम्मा 108 और 3 फंदे प्लस करने से 111 फंदे बन रहे थे। तो 4 फंदे मैंने इस बॉर्डर के बाद बीच में से 2 का एक, 2 का एक करके कम कर दिए थे। तो बॉर्डर के बाद ऊपर मैंने इसमें 111 फंदे किए हुए हैं। जो भी फंदे घटाने होते हैं वो इस तरह से बीच में घटाने होते हैं, साइड में नहीं, क्योंकि साइड में फंदे घटाने से ये जो इसकी शेप है ये ख़राब हो जाती है। अब आ जाइए इसके बैक पार्ट पर। बैक पार्ट में देखिए, जब हमने इसके फंदे लिए थे तो बैक पार्ट का हाफ करके 5 फंदे हमने बटन पट्टी के एक्स्ट्रा लिए, यानी टोटल मेरे पास 63 फंदे एक पार्ट के हैं और 63 फंदे एक पार्ट के हैं। 63 में से मैंने 11 फंदे की बटन पट्टी सेट की है और 52 फंदे में मैंने इस तरह से ये बॉर्डर डिजाइन एडजस्ट किया है। अब बॉर्डर के बाद जब इस डिजाइन को हम फ्रंट पार्ट में एडजस्ट करेंगे तो हम 12 के मल्टीपल फंदे करके 3 फंदे प्लस करेंगे। तो यहाँ पर जब हम हिसाब लगाते हैं तो 12 चौक 48 और उसमें 3 फंदे प्लस करने से 51 फंदे हमें इस डिजाइन के लिए ऊपर चाहिए होते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, पट्टी के अलावा हमारे पास यहाँ पर 52 फंदे हैं। 52 में से एक फंदा हम बीच में से कहीं से भी घटा देंगे। बैक पार्ट में हमने 4 फंदे कम किए थे, लेकिन फ्रंट पार्ट में हम एक फंदा इस पार्ट में बीच में से कम करेंगे और एक फंदा इसमें से कम करेंगे। अब इस डिजाइन को कैसे एडजस्ट करना है यहाँ पर ध्यान दीजिए। ये देखिएगा, एक पार्ट में हमारा ये यहाँ से शुरू होगा और एक पार्ट में हमें डिजाइन इधर से शुरू करना है क्योंकि ये पट्टी इधर है। तो ये देखिए, ये जो हम फंदा इसमें यहाँ पर उल्टा रख रहे हैं तो ऊपर वाले डिजाइन में भी हमने एक फंदा उल्टा रखा हुआ, इसे हम यहाँ उल्टा ही बुन लेंगे। धागा पीछे। अब इस डिजाइन पर ध्यान दीजिए कि इसको कैसे शुरू करना है। ये एक फंदा यहाँ पर सीधा बना दीजिए, फिर धागे को अपनी तरफ ले आइए और इस फंदे को पलट के आप सीधा कीजिए और पीछे की साइड से सिलाई डाल के देखिए धागा अपनी तरफ है और 2 का एक कर दीजिए। तो ये देखिए, ये 2 का एक किया तो एक फंदा बन गया, 2 तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ। फिर से गिन लीजिए, देखिए पहला फंदा इसका उल्टा, दूसरा फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ करके दो का एक किया। तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। अब धागे को अपनी तरफ कीजिए और यहाँ पर तीन फंदे का एक कर दीजिए। तो इस फंदे को छोड़ के बीच वाले को इस तरह से लेंगे और आगे से इस फंदे को उतार के हम देखिए बैक साइड से ऐसे ले लेंगे और बीच वाले को पलट के यहाँ पर डाल देंगे। धागा अपनी तरफ है, इन तीन फंदे में अब पीछे की साइड से सिलाई डाल के यहाँ तीन का एक कर देंगे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे और नौ फंदे सीधे बनाएंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच और जो एक फंदा कम करना है वो आप इसकी ये जो बॉर्डर डिजाइन है इसकी बारहवीं सिलाई उल्टी पर भी कम कर सकती हैं और इस सीधी साइड पर भी कम कर सकती हैं। तो मैं यहाँ पर कम करूँगी क्योंकि मैंने इसकी उल्टी साइड पर कम नहीं किया था। तो ये देखिए दो, चार, एक, पाँच, यहाँ पर मैं एक फंदा घटा दूँगी। तो ये हमें यहाँ पर जो फंदा कम करना था वो कम हो चुका है। तो छः हो गए, सात, आठ और ये नौ। अब धागे को अपनी तरफ ले आइए, इसे छोड़कर इस बीच वाले को हम ऐसे लेंगे, आगे से इस फंदे को उतारकर पीछे की साइड ले लेंगे और इससे पलटकर हम यहाँ डाल देंगे। धागा अपनी तरफ है और इन तीन फंदे का हम पीछे की साइड से सिलाई डालकर तीन का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ करके। तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और नौ फंदे हम सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ, नौ। नौ फंदे सीधे बनाने के बाद धागे को अपनी तरफ ले आएंगे और इसे छोड़ के देखिए इस फंदे को हम बीच में से ऐसे लेंगे, इसे उतार कर यहाँ डाल देंगे और इसे पलट के सबसे आगे। धागा अपनी तरफ है और पीछे की साइड से सिलाई डाल के यहाँ तीन का एक कर देंगे। धागे को अपनी तरफ ले आएंगे और फिर से हम नौ फंदे सीधे बनाएंगे। ये देखिए एक, दो, यहाँ लास्ट में हमें क्या करना है देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, और ये जो दो फंदे हैं इन दो का हमें एक करना है, जैसे मैंने इस डिजाइन में यहाँ पर बनाना बताया हुआ है। तो फिर से देख लीजिए, देखिए धागा अपनी तरफ करके जब हमने फंदे बनाए दो, चार, छः, आठ, एक और ये दो, आगे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे तो देखिए यहाँ पर नौ फंदे हो गए। अब धागे को अपनी तरफ ले आइए और एक फंदा ये सीधा बनाइए और धागा अपनी तरफ करके ये वाला जो फंदा है ये इसका यहाँ पर उल्टा बनना है। लेकिन पट्टी वाली साइड अगर हम इस फंदे को यहाँ पर उल्टा बुन लेते हैं तो यहाँ पर ये जो हमारा इस पट्टी के साथ जो डिजाइन चलेगा वो सही नहीं लगेगा। तो आपको क्या करना है, इसको आपने थोड़ी सी इसकी डिजाइन की लुक देनी है। इस ऊपर वाले फंदे को छोड़ दीजिए, इसके जो नीचे वाले होल में है इस तरह से सिलाई डालकर इस फंदे को यहाँ से सीधा बुनना शुरू कर दीजिए। इससे क्या होगा, ये जो पट्टी साथ साथ चलेगी इसकी लुक सुंदर आ जाएगी। तो यहाँ पर तो आपने उल्टा रखना है, लेकिन यहाँ पर इस फंदे को उल्टा नहीं बुनना है। फिर आप आगे जैसे आपका ये बॉर्डर डिजाइन बना हुआ है उस तरह से आप इसे बना लीजिए। ये बनाने के बाद उल्टी साइड से ये जो बॉर्डर के फंदे हैं ये आपको बॉर्डर के हिसाब से बनाने हैं और इस डिजाइन में उल्टी साइड की सिलाइयाँ सारी उल्टी बनती हैं। मैं आपको इसकी एक सिलाई सीधी साइड की और बनाकर दिखा देती हूँ ताकि आपको यहाँ पर कोई दिक्कत ना आए। तो मैं इसकी उल्टी साइड की सिलाई को कंप्लीट कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ऊपर वाले डिजाइन की दो सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। आठ सिलाइयों का ये डिजाइन है। मैं सिर्फ आपको ये एक सिलाई और बनाकर दिखाऊंगी। पूरे डिजाइन के लिए आप इसका सेकंड पार्ट देख लीजिए। तो अब देखिएगा इसकी सीधी साइड पर कैसे करेंगे। पहला फंदा ये इसका उल्टा, धागा पीछे, ये एक फंदा सीधा, और ये जो जाली से बना हुआ फंदा है इसे भी हम सीधा बना देंगे। धागे को अपनी तरफ लेकर आएंगे और ये वाला जो फंदा है इसे पलट के हम सीधा कर देंगे। धागा अपनी तरफ है, पीछे की साइड से सिलाई डाल के यहाँ पर दो फंदे का एक कर देंगे। तो धागा अपनी तरफ करके फंदा बनाने से जाली भी हो गई है और फंदा भी कम हो गया है। अब देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पांच फंदे सीधे। अब ये और ये आगे की साइड से सिलाई डाल के यहाँ पर दो फंदे का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ ले आएंगे और ये तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, धागा अपनी तरफ, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे से सिलाई डाल के दो का एक। अब पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, एक और ये दो। आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ लेकर आएँगे और तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे से सिलाई डाल के दो का एक। अब पांच सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, एक और ये दो। आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे, फिर धागा अपनी तरफ और तीन सीधे, एक, दो और ये तीन। फिर देखिएगा ये तीन फंदे सीधे बनाने के बाद धागे को अपनी तरफ लेकर आएंगे, इस फंदे को पलट के हम सीधा कर देंगे, पीछे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। अब पांच सीधे, देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब एक ये और एक ये, आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे, ये जाली वाला और ये फंदा, ये दो फंदे हम ऐसे सीधे बनाएंगे, एक और ये दो। अब ये वाला जो फंदा है ये आपने हर बार सीधी साइड पर ऐसे ही करना है। जो सिलाई पर फंदा है उसे छोड़ देना है, उसके नीचे वाले होल में सिलाई डालकर इसको सीधा बुनना है। तो ये जो देखिए, ये जो हमने इसके तीसरा डिजाइन बनाया गया है, इसकी तरह यहाँ से एक फली बनती जाएगी और इसकी लुक अच्छी आएगी। अब आगे आप बॉर्डर के हिसाब से इसे बॉर्डर बनाइए। तो फ्रेंड्स ये देखिएगा, इस तरह से ये डिज़ाइन हमारा एक पार्ट में एडजस्ट हो गया है। और इस वाली साइड जहाँ पर ये देखिए धागा हमारा इस साइड है, तो इस पार्ट में मैंने यहाँ पर बटन पट्टी छोड़ी है, इस पर मैं बटन लगाऊंगी और इस वाली साइड पर मैं बटन होल बना रही हूँ। देखिए एक बटन होल मैंने बनाया है, दूसरे बटन होल जितना गैप करके मैं ये बटन होल बनाना बताऊंगी। उससे पहले आप इस पार्ट में देखिए, इस पार्ट में इस डिजाइन को किस तरह से एडजस्ट करना है। तो ध्यान दीजिए, क्योंकि उसमें हमारा डिजाइन यहाँ से शुरू हुआ था और इसमें डिजाइन हमारा इधर से शुरू होगा। तो पहले मैं ये ग्यारह फंदे बटन पट्टी वाले बना लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने ये ग्यारह फंदे बटन पट्टी के बना लिए हैं। अब यहाँ से हमारे डिजाइन के फंदे शुरू होते हैं। अब जैसे हमने इस पार्ट में इस वाले फंदे को बुना था, अब हम यहाँ से इस फंदे को ऐसे ही बनाएंगे। सिलाई में जो ऊपर धागा है इसे हम छोड़ देंगे, इसके नीचे वाले होल में इस फंदे में सिलाई डालकर इसको सीधा बुन देंगे। अब यहाँ से हमारा ये डिजाइन शुरू होता है। तो इस फंदे को हम नॉर्मल सीधा बुनेंगे, धागे को हम अपनी तरफ लेकर आएंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। तो देखिए एक फंदा हो गया।
दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। एक बार फिर से देख लीजिए। धागा अपनी तरफ़ करके यहाँ हमने दो का एक किया तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ फंदे होने के बाद धागा अपनी तरफ़ कीजिए और तीन फंदे का यहाँ एक कर दीजिए। पहले फंदे को उतार के पीछे से सिलाई पर ऐसे ले लेंगे, बीच वाले को पलट कर यहाँ डाल देंगे। धागा अपनी तरफ़ है और तीन फंदे का हम एक फंदा कर देंगे। फिर धागे को अपनी तरफ़ करेंगे और नौ फंदे सीधे बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार और जो एक फंदा हमने इसमें कम करना है वो अब हम यहीं पर कम कर देंगे जैसे इस पार्ट में किया था। तो ये देखिएगा, एक, दो, तीन और ये चार। यहाँ मैं दो का एक कर दूँगी तो वो जो एक फंदा मैंने कम करना है वो कम हो जाएगा। पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। धागा अपनी तरफ़ करेंगे और तीन का एक करेंगे। पहले फंदे को उतार कर पीछे से ऐसे ले लेंगे, इसे पलटकर हम सबसे आगे डाल देंगे। धागा अपनी तरफ़ है, पीछे की साइड से सिलाई डाल के तीन का एक कर देंगे। फिर धागा अपनी तरफ़ और नौ फंदे सीधे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। नौ फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ़ करेंगे। इस फंदे को छोड़कर बीच वाले को ऐसे लेंगे, पहले को उतार कर पीछे ले जाएँगे और बीच वाले को पलटकर सबसे आगे डाल देंगे। धागा अपनी तरफ़ है, पीछे की साइड से सिलाई डाल के तीन फंदे का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ़, अब लास्ट में देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये वाले जो दो फंदे हैं आगे की साइड से सिलाई डाल के यहाँ पर हम दो का एक कर देंगे। अब ये एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ़ करके लास्ट का फंदा उल्टा। सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ पर जाली भी डालनी है जो मैं भूल गई थी, क्योंकि जाली नहीं डालेंगे तो फंदा नहीं बढ़ेगा और हमारे फंदे कम हो जाएँगे। ये हमने ज़रूर ध्यान में रखना है कि यहाँ मिस्टेक ना हो। यहाँ से हमने जो आठ फंदे बनाने के बाद दो का एक किया है तो उसके बाद हमें धागा अपनी तरफ़ करना है और इस फंदे को सीधा बनाना है। अगर हम एक बार भी यहाँ जाली डालना भूल जाएँगे तो हमारे फंदे कम हो जाएँगे और फिर उसके बाद हमने इस लास्ट फंदे को उल्टा बुनना है। अब आ जाइए इसकी उल्टी साइड की सिलाई पर। यहाँ तक के फंदे इसके उल्टे बनेंगे और जो पट्टी के फंदे हैं वो पट्टी के हिसाब से बनेंगे।
सीधी साइड पर देखिए फ्रेंड्स, एक बार आप फिर से ध्यान दीजिएगा, ये 11 फंदे पट्टी के बनाने के बाद ये वाला जो फंदा है इसको आपने हर बार सीधी साइड पर ऊपर वाले को छोड़कर इस नीचे वाले होल में इस तरह से सिलाई डालकर इसको सीधा बुनना है। तो यहाँ से ये मोटी सी फली बननी शुरू हो जाएगी जो इस पट्टी को और इसको बिल्कुल अलग-अलग आपको दिखाएगी। तो ये आपने इस तरह से करना है। आगे का डिजाइन जैसे मैंने बताया है यहाँ पर बनाना, उसी हिसाब से आप इसे रिपीट करते जाइए। अब मैं एक बार आपको ये जो इसमें धागा बंधा हुआ है इसको कैसे हटाना है ये बता देती हूँ, और फिर उसके बाद इसे थोड़ा सा इतना बना के ये जो बटन होल मैंने बनाया है ये भी आपको बता देती हूँ। तो चलिए पहले इस धागे को हटा लेते हैं, क्योंकि मेरे काफ़ी सारे सब्सक्राइबर और व्यूवर्स के फिर बाद में कमेंट आते हैं कि हम पट्टी वाली साइड से इस धागे को कैसे हटाएं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जैसे जब आप फंदे डाल रही होती हैं तो एक नोट तो आपने तभी लगानी होती है जो फंदे डालने के बाद हम लगा देते हैं, और उसे आपने टाइट कसना है जिससे ये फंदे डाले हुए यहाँ से लूज ना हो। और फिर जब इस धागे को हटाना हो तो देखिए इस तरह से पकड़ लीजिए और पहले इसको जितना आप टाइट खींच सकती हैं उतना टाइट इसे खींच दीजिए, जिससे हमने फंदे डालने के बाद जो नोट लगाई होती है वो इसके अंदर चली जाती है। और फिर आपने ये देखिए इसको इस तरीके से ऐसे कट कर देना है और फिर इस धागे को फिर से हम इसको एक बार खींच देंगे और इसके साथ लेकर हम जितना टाइट हो सके उतनी टाइट यहाँ पर आपने एक नोट लगा दी और फिर आपने इसकी दूसरी नोट इस तरह से लगा देनी है और फिर इसको आपने इसके बिल्कुल पास से मिलाकर कट कर देना है ऐसे। ये देखिएगा फ्रेंड्स, अब ये इसके बिल्कुल पास से कट चुका है और ये नोट आपको बिल्कुल भी दिखाई नहीं देगी और जितना मर्जी आए इसको वॉश करते रहो, ये यहाँ से खुलेगा भी नहीं। तो इस तरह से आपने इस धागे को हटाना है। अब मैं इसे थोड़ा सा बुन के आपको ये बटन होल भी बता देती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, एक बटन होल तो मैंने इसका यहाँ पर बनाया पाँच से छः सिलाई बनाने के बाद। अब यहाँ पर मैं इसका ये दूसरा बटन होल बनाऊंगी। एक बटन होल के बाद दूसरे बटन होल का गैप आपको कितना रखना है ये आप अपने हिसाब से रख लीजिए कि आपको कितने कितने गैप पर बटन लगाने हैं। तो ये जो बटन होल इसमें बनाना है फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, ये जो हमारी ग्यारह फंदे की बटन पट्टी है उसमें से पाँच फंदे देखिए पार्ट की तरफ बनाने हैं, छः फंदे इधर रखने हैं। उसके बीच में बटन होल जब हम बनाते हैं और जब बटन इसके बंद करते हैं तो जो पट्टी की शेप होती है ना वो बहुत ही अच्छी आती है, वो टेढ़ी नहीं होती है। तो आपको ऐसे ही करना है, ग्यारह फंदे में से पाँच इधर बुन लेने हैं और छः इधर छोड़ देने हैं। अब कैसे करना है देखिए, सबसे पहले हम लपेट कर एक जाली बनाएंगे क्योंकि यहाँ पर ये हमारा फंदा सीधा है। धागा अपनी तरफ रहे और इस फंदे को हम पीछे की साइड से ऐसे लेंगे और इसको हम सीधा बुन देंगे।
तो ये देखिए यहाँ पर हमारी ये डबल जाली आ गई है, तो आपको इसी तरह से इसमें डबल जाली बनानी है। फिर आगे के जो फंदे हैं देखिए ये एक उल्टा है, धागा पीछे, ये फंदा पीछे से सिलाई डालकर सीधा बनाना है, फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे और ये एक फंदा पीछे से सिलाई डाल के सीधा, और फिर ये एक उल्टा। अब आ जाइए इसकी उल्टी साइड पर। उल्टी साइड पर जो आपका फंदा सीधा हो उसको सीधा बनाइए, धागा अपनी तरफ करके जो आपका उल्टा हो उसे उल्टा बनाइए। इस तरह से करके हमने ये छह फंदे बनाने, तीन हो गए, चार, ये देखिए ये हमारा पाँच और ये छः। अब ये जो हमने लपेट कर डबल जाली बनाई है, इस फंदे को देखिए आप इस तरह से लीजिए और इसे उल्टा बुनकर इन दोनों जाली को इसके ऊपर से उतार दीजिए। अब यहाँ पर हमारा एक फंदा ये बढ़ गया है, इसको हम नेक्स्ट सिलाई में कम करेंगे, इस सिलाई में हम इसको बुनकर छोड़ देंगे। धागा पीछे करेंगे, नेक्स्ट वाला फंदा हमारा सीधा है तो उसे हम सीधा बुन देंगे। अब इस तरह से करते हुए ये हमारी बटन पट्टी के फंदे कंप्लीट हो जाएंगे। और आगे जो हमारे डिजाइन के हिसाब से है इसको मैं डिजाइन के हिसाब से बना लेती हूँ। फिर यहाँ पर इसको कैसे कम करना है वो बता देती हूँ। नेक्स्ट लाई को यहाँ तक बना लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ तक के ये फंदे मैंने अपने डिजाइन के हिसाब से बना लिए हैं। अब आगे ये जो हमने एक फंदा इसमें बढ़ाया हुआ है इसको हम घटाएंगे। ग्यारह में से देखिए ये एक उल्टा, धागा पीछे और एक फंदा ये सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे और ये एक फंदा सीधा। अब ये देखिएगा ये फंदा जो उल्टा है और ये बढ़ाया हुआ है, धागा अपनी तरफ करेंगे और इसके साथ लेकर इन दो फंदे का हम एक फंदा कर देंगे। तो ये देखिए यहाँ पर ये हमारा बहुत ही अच्छा सा बटन होल बन गया है। धागा पीछे, नेक्स्ट फंदा हमारा सीधा है तो उसे सीधा बनाएंगे और जो उल्टा है तो उसे उल्टा बनाएंगे। इस तरह से करते हुए इस सिलाई को हम कंप्लीट कर देंगे और यहाँ पर हमारा ये बटन होल बनके तैयार हो गया है। इस बटन होल में आपका नॉर्मल साइज का बटन भी लग जाएगा और अगर आप थोड़ा सा बड़ा साइज का बनाना चाहती हैं तो वो भी इसमें लग जाएगा। और इस तरह से बटन होल बनाने का फ़ायदा ये होता है फ्रेंड्स कि ना तो ये नीचे से कटेगा और ना ही ऊपर से कटेगा, बिल्कुल ये जैसे हम काज बनाते हैं शर्ट वगैरह में ठीक ऐसे बन जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से ये बटन होल भी बन गए हैं। और आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। इसकी जो नेक्स्ट वीडियो मैं आपको बनाकर बताऊंगी उसमें मैं आपको इन दोनों पार्ट में ये जो ऊपर का डिजाइन बनाया गया है इसमें फंदे घटाकर इसको एडजस्ट करना और इस पट्टी के साथ साथ हमारा ये एक डिजाइन चलेगा, ये किस तरह से एडजस्ट होगा ये आपको बताऊंगी। तो फ्रेंड्स अगर आपको आज की वीडियो ये पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.